नमस्कार आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी का बेहादी खासकारिक्रम न्यूसरूम मेरा नाम अन्राग गुपता है अमेरिका ने अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में अलकाइदा सरगना आइमान अलजवाहरी को एक ड्रोन स्ट्राइक में मार गिराया इसके जानकारी खुद राश्टपती जो वाइडन ने दी उन्होंने बताया कि अलकाइदा सरगना आइमान अलजवाहरी काबुल में हवाई अमले में मारा गया चाहे कितना भी समय लगे चाहे आप कहीं भी छिप जाएं अगर आप हमारे लोगों के लिए खत्रा हैं तो अमेरिका आपको धूड़ेगा और बाहर निकालेगा आपको बता दे के जवाहरी अमेरिकी कारवाई में साल 2011 में उशामा बिल लादेन के मारे जाने के बाद अलकाइदा का सरगना बना था करीब दो दसक तक चलाई अभियान के बाद अमेरिकी सैनिको के अफगानिस्तान छोड़ने के 11 महीने बाद एक महत्पूर आतंकवाद रोधी अभियान में अमेरिका ने यह सफलता हासिल की CIA ने दिया ड्रोन स्ट्राइक को अंजाम प्राप जानकारी के मुताविक अमेरिका की खूफी आजनसी CIA की एक टीम ने इस्ट्रोन स्ट्राइक को अंजाम दिया अलजवाहरी पिछले साल अगस्त में अफगानिस्तान में तालीबान की सरकार बनने के बाद से काबूल में रह रहा था ऐसे में अलजवाहरी की मौश से तालिबान भड़का हुआ है और अमेरिका के इस कारिवाई को दोहा समझोते का उलंगन करार दिया है वाइडन ने अमेरिका खूफिय अजंसी की सराहना करते हुए कहा कि उनकी आसाधारन डर्टा और कौसल के लिए धन्यवाद जिसकी वज़े से यह अभियान सफल हुआ वैश्विक आतंकवारी था अलजवाहरी उसामा के मारे जाने के बाद अलजवाहरी की पहचान वैश्विक आतंकवारी के तोर पर बन गई थी और उस पर 25 मिलियन अमेरिकी डॉलर का इनाम था दरसल अलजवाहरी डॉक्टर बनना चाहता था और उसने मिस्ट की एक सेना में सरजन के तौर पर तीन साल तक काम किया लेकिन साल 1986 में उसामा विल लादेन से मिलने के बाद अलजवाहरी का इरादा बदल गया और वो उसामा के लिए काम करने लगा इसके बाद अलजवाहरी मिश्र में 90 के दसक के मद में इसलामिक राज की स्थापना का वियान चलाने वालों का प्रमुक बन गया इस दोरान कई कतले आम हुए और 1200 से अधिक लोगों की हत्या में अलजवाहरी शामिल था पहले उसने ओशामा की छत्रशाय में काम किया और बाद में उसके उत्राधिकारी के तौर पर खूपिय विभाग के एक वरिष्ट अधिकारी के अनुसार अलजवाहरी जिस घर में मारा गया वे तालीबान के सीर्श अरगना सिराजुद्दीन हकानी के एक सीर्श हयोगी का है इस मिसाइल से मारा गया अलजवाहरी C.I.A. ने अलजवाहरी को मारने के लिए हेल्प फायर मिशाइल का इस्तमाल किया जिसका पूरा नाम R9X हेल्प फायर मिशाइल है इस मिसाइल से बचपाना लगभग नामुम्किन है क्योंकि इसमें बारूत कम और ब्लेड्स नुमा धारदार धात्यों का जादा इस्तमाल होता है इस मिसाइल में सेंसर और कैमरे लगे होते हैं जिसके जरीए लक्ष को भेतने तक की पूरी जानकारी मिलती है पिछले कुछ सालों में अमेरिका ने इस मिसाइल का इस्तमाल बढ़ाया है अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिये बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके